आपका स्वागत है द रणवीर शो क्लिप्स में। बस देखते रहो और सीखते रहो। ये सच है कि आ, ये मुझे पता नहीं अगर तब भी ये होता था, पर आज डेफिनेटली हो रहा और ये नोवा ने मुझे बताया कि Bihar में हर घर में आपको कहा जाता है कि इंजीनियर, डॉक्टर या आईएएस बनो।
हाँ।
सच है?
बिल्कुल सही है,
आ, अब भी हो रहा है ये?
बिल्कुल यही होता है।
अगर Bihar का कल्चर इतना एजुकेशन ड्रिवन है तो एक वो आ, वही एक एम्बिशन रहती होगी हर बिहारी एक्सपोर्ट में जो दूसरे शहरों में जाकर पढ़ाई करते हैं या जॉब करते हैं। मुझे ये बात बुरी लगती है, मुझे पता भी नहीं था कि ये बात है इस दुनिया में। नोवा ने मुझे बोला कि थोड़ा बिहारी Racism रहता मुंबई में नहीं, I don't know actually, शायद मुंबई में भी रहता होगा।
नहीं, हम्म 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 बिहारी बायस कह सकते हैं।
मतलब it's it's like हाँ वही बिहारी बायस।
हाँ हाँ हाँ,
एक बहुत वायरल रील भी किसी ने बनाया था, आपको पता? वो, वो एक पोएम पढ़ रहा है।
क्या है? हाँ, पोएम जो पढ़ रहा है आज, वो लड़का जो था भैया जी के ट्रेलर लॉन्च पे, वही लड़का आया था और वो जो है उसने वो कविता पढ़ी है, बहुत अच्छा लिखा है उसने, बहुत ही अच्छा लिखा है उसने।
हाँ। हम्म हम्म
एक लाइन बड़ी अच्छी लगी कि हम हम कितने हम U P S C, I S, I P S की बात नहीं करेंगे, हम बताएंगे कि और क्या क्या है Bihar में। क्योंकि मुझे लगा कि ये लड़का जो है आ, ये बहुत समझदार लड़का, और वो मेरे कॉलेज से पढ़ा हुआ है, मैं जिसका एलुमनाई हूँ, तो मेरे रामजस कॉलेज से पढ़ा हुआ है। I met him today, मेरे ख्याल से साहिल नाम है उसका। या <laughs>
प्यार आ गया उसको, उसको जाकर झप्पी देनी थी। <laughs> बट मैं ये सोच रहा था कि यार मैं बिहारी तो हूँ नहीं, I don't know what it's like being Bihari. क्या होता है जब आप दिल्ली जाते हो, मुंबई जाते हो, लोग अलग नज़रिए से बात करते हैं। ये मैं एक्चुअली अब के Manoj Bajpayee से नहीं पूछा, ये एट्टीज़ के Manoj Bajpayee से पूछा।
बिल्कुल सही कह रहा हूँ, बिल्कुल सही करो, इसमें गलत कहाँ है? लेकिन उसको उसको डील करने का नज़रिया आपका मुझे लगता है थोड़ा अलग होना चाहिए। जैसे मेरे फादर इन लॉ कहा करते थे कि फादर इन लॉ कहते थे अगर कोई धर्म के आधार पर तुम्हारा मजाक उड़ाए, क्षेत्र के आधार पर तुम्हारा मजाक उड़ाए, घूम करके जवाब कभी नहीं देना। You just smile. Why? In your mind you are thinking what a fool you are, what a fool you are and what a what a pathetic upbringing you had. आप तो जनरलाइज कर रहे हो ना, हर जगह पे हर तरीके के लोग हैं, चाहे वो पंजाब में हो, चाहे कश्मीर में हो, चाहे Bihar में हो, चाहे उड़ीसा में हो, या फिर साउथ India में। हमारा बायस तो कमाल है कि हम सारे साउथ इंडियन को मद्रासी बोलते हैं सर।
How uninformed we are, है कि नहीं? कि हम जानते ही नहीं कि आंध्रा, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, ये सब अलग अलग राज्य हैं, इनकी बड़ी स्ट्रांग Identity है, राइट। उसी तरीके से Bihar यूपी में आप, मैं तो कितने सारे लोगों से मिलता हूँ जिनको पता ही नहीं है कि Bihar और यूपी अलग अलग स्टेट हैं। वेस्टर्न यूपी और ईस्टर्न यूपी में बहुत बड़ा फासला है कल्चर में, बहुत बड़ा फासला है। तो you have to be informed, you have to study, you have to read, you have to watch, right. अगर ज्ञान का, इंफॉर्मेशन का आपके अंदर में एक पैशन तो होना चाहिए ना, क्योंकि अदरवाइज क्यों जी रहे हैं भाई।
बहुत रैंडम चीज़ मेंशन करना चाहूँगा, जैसे एक्चुअली मुझे बहुत गुस्सा फील होता है, आ, ये शायद मेरा पंजाबी बायस हो सकता है इसलिए गुस्सा फील हो रहा है।
हम्म, हाँ
तो मेरी दादी माँ सिख थी, एंड जनरली सिखी की ओर मुझे बहुत ज़्यादा लगाव है, पॉडकास्ट के थ्रू बहुत ज़्यादा जाना है सिखी के बारे में।
बिल्कुल।
आ, जब मैं किसी सिख से मिलता हूँ थोड़ा सा ऑटोमेटिक भाईचारा फील हो जाता है सट, सटल लेवल पे।
हम्म, हम्म।
आ, आजकल ना सोशल मीडिया पर बहुत सारे सिखों के रील्स के नीचे लस्सी ऐसे मतलब एज अ गाली लस्सी कमेंट्स दिखाई देते हैं, विच आर क्वाइट ऑफेंसिव। फिर सिख भाई लड़ने लगते हैं बाकी भाइयों के साथ, एंड ये बहुत मुझे बहुत दुख फील होता है ये देखकर। पर फिर मैं सोच रहा था कि यार ये पाँच साल पहले नहीं होता था, तो ये सब कहाँ से आया?
पाँच साल पहले था, होता था, सोशल मीडिया नहीं था, आप किसी कमेंट के बारे में जान ही नहीं पाते थे।
जी।
आज, आज के तारीख में फ्री डेटा के समय में तो कोई कहीं से बैठ करके कुछ भी लिखता है ना सर। ऐसे, ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो जिनका, जिनकी पू-, पू-, जिनका पूरा दिन दूसरे पे कमेंट करते ही हुए ही गुजरता है। वो सोशल मीडिया के पहले भी था। सोशल मीडिया ने उनको एम-, अगर आपको एम्पावर, एम्पावर किया है तो उनको भी तो एम्पावर किया है। आप उस सोशल मीडिया का उपयोग पॉडकास्ट बना के कर रहे हो, वो आपके ऊपर कमेंट करके <laughs> यूज कर रहे हैं। You are getting a point. So feel pity for them. अगर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म आ रहा है ना आपका, उसका स्वागत करो, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करो, मैं उसका जवाब दूंगा। अब मैं इसका क्या ज-, जवाब दूंगा? ओ बिहारी, अब इसका जवाब मैं क्या दे सकता हूँ उस कमेंट, अगर कमेंट में कोई लिख दिया तो मैं वापस से जाके उसको कुछ बोलूँ? Is it going to help?
बोलो थाला भी बिहारी है।
<laughs>
मैं तो ये कमेंट कर देता हूँ।
और क्या, थाला भी बिहारी है।
हम्म हो गई मेरी मेंटरिंग सेशन सर।
हो गया हो गया माई वे।
सर आपसे बात करनी है और लाइकवाइज
हाँ। Pleasure talking to you. What you do that you make me sit.
हाँ जी।
You force me to sit in one place. जब मैं इधर से उधर भाग रहा होता हूँ ना, तो कोई मुझे मुझे कंपेल कर देना बैठने के लिए। कौन कंपेल करता है मुझे? मेरे दोस्त करते हैं या मेरा परिवार करता है। परिवार गुस्सा होना शुरू हो जाता है। मेरी बेटी जो है टैंट्रम थ्रो करती है, नो कहती है, देन बाप बैठ जाता है, ओके सॉरी। तो तुम तुम भी जो है ना कंपेल कर देते हो एक जगह पर बैठ करके बातें करने के लिए।
मुझे मेंटरिंग दो सर।
<laughs>
चाहिए आपकी मेंटरिंग।
तुम्हारे तो पॉडकास्ट इतना पॉपुलर है, लोगों को, लोग ही, लोगों को तुम मेंटरिंग कर रहे हो, हम तो मतलब
आप लोगों के थ्रू, और ये मैं सिर्फ एक एज अ रिस्पॉन्स नहीं कह रहा हूँ, सच में कह रहा हूँ कि I feel कि ये ना ये एक शो नहीं है मेरे लिए, अब एक लाइफ लाइफ का एक बहुत बड़ा हिस्सा बन चुका है।
हाँ हाँ। राइट राइट
तो जो मैं एक्चुअली एक्सपीरियंस कर रहा हूँ आप लोगों से मिलकर, वही लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ।
राइट राइट
कभी कभी चालीस मिनट लग जाते हैं आइस ब्रेक करने के लिए, कभी कभी पहले मिनट में आइस ब्रेक हो जाती है, जो पिछली बार भी हुआ था।
हाँ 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 हाँ।
आज वहीं आइस ब्रेक हो गई जब मैं आपके गले लगा। तो
नहीं नहीं, पिछली बार मैं एक्चुअली मुझे क्या है ना, मेरा अगर सबसे दो दो बातें जो है ना वहाँ पे मैं एकदम से बैठ करके इमीडिएटली शुरू हो, हो सकता हूँ। एक अभिनय की बात कर, क्योंकि हमेशा बात करते हुए सीखता ही हूँ, क्योंकि जब आप कोई सवाल करते हो तो मैं भी सोचता हूँ कि इसका जवाब क्या होगा, या ढूंढता हूँ कि मैंने क्या क्या किया, तो वहाँ से जवाब निकालने की कोशिश करता हूँ। मुझे कोई ज्ञान देने का शौक़ नहीं है, मैं अपनी ज़िंदगी से बातें निकाल के आप आपसे बात करता हूँ, और जो बातें करता हूँ वो मैं करता हूँ, मतलब उसको अप्लाई करता हूँ मैं, क्योंकि मैं वो बात ही नहीं करूँगा आपसे कि जो मैं करता नहीं हूँ। सुबह मैं पाँच बजे सुबह उठता हूँ तो मैं मैं आपको बोलूँगा यार पाँच बजे मतलब सुबह उठो, नहाओ धो, है ना, अपना योग ध्यान एक्सरसाइज करो, क्योंकि मैं करता हूँ। So I don't know any other way. और क्या डिसिप्लिन होती है मुझे नहीं पता है। हाँ, तो मुझे बात करने में मज़ा आता है।
लोगों को यही चाहिए सर, असली Manoj Bajpayee को सुनना है लोगों को।
<laughs> हाँ नहीं, अब अब मैं आपको सच में बताऊँ, मैंने अपने ज़िंदगी में दो तीन मेन स्ट्रीम फिल्में की हैं, उससे ज़्यादा चार पांच कर ली होंगी। और मैं ज़्यादातर मिडिल ऑफ द रोड या इंडिपेंडेंट सिनेमा, इस तरह में मेरा बहुत मन लगता है, बहुत ज़्यादा। मैंने पहली बार एक main stream film out and out जिसको मैं हेडलाइन कर रहा हूँ वो है भैया जी, है ना।
और जब मैं कर रहा था तो मुझे जो मोटिवेशन मिल रहा था वो मेरे डायरेक्टर जो अपूर्व सिंह कार्की, जो कि बहुत ज़िद्दी आदमी, पहाड़ का आदमी, वो उसने मुझसे वो काम कराए जो मैं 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 करने से मुझे लगता था मैं नहीं कर पाऊँगा। लेकिन जब उसने कराया तो मुझे एक अलग तरीके का अनुभव हुआ वो करके, मेरा दिमाग भी खुला। तो मैं भी चाहता हूँ कि कोई मुझे मिले जो मेरे दिमाग को खोले, कंपेल करे, आ, मेरे अपने जो रिजर्वेशंस हैं उसको खोले, मेरे अपने जो आ, बहुत सारे अंधकार है वहाँ पे वो मुझे दिखाए कि यहाँ पे रोश, रोशनी की उम्मीद है। तो हम भी जो है लगातार कोशिश कर रहे हैं अपने आप को इम्प्रूव करने की, और इसीलिए कभी बंद करके नहीं रखना रखना चाहता हूँ मैं इसको।
सेल्फ आइडेंटिफिकेशन टाइम के साथ बढ़ रही है, जान रो खुद को।
हाँ, जान लो, जानो अपने आप को, एक्सपैंड करो और अपने आप को और एक्सपैंड करो। ह्यूमन का लिमिटेशन नहीं है, लिमिटेशन नहीं है। हम ही हम ही बहुत लिमिट करते हैं अपने आप को। किससे? समाज के डर से, इंडस्ट्री के डर से, दुनिया के डर से। एक छोटा बच्चा होता है ना, वो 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 आएगा आपके पास में और वहाँ आके बैठ जाएगा। वो समाज बाद में बताता रहता है उसको कि नहीं नमस्ते करो, ये करो, वो करो, नहीं वहाँ नहीं जाओ, ये मत छुओ। बच्चे का ग्रोथ हम ही रोकते हैं, स्वच्छंदता देते ही नहीं उसको, उसकी उसकी आज़ादी छीनते हैं डूज एंड डोंट्स से। तो अब बच्चे होने की तरफ जाना है।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।